यहां पर हम देखेंगे कि बिल्डिंग के अंदर कितने लोड लगते हैं ठीक एक होता है ग्रेविटी लोड लेक्ट लिटरल लोड ठीक ग्रेविटी लोड में क्या क्या रहता है वो हम देखेंगे और लिटरल लोड में हमारा क्या क्या रहता है वो देखेंगे तो सबसे पहले मैं यह लिख लेता हूँ बिल्डिंग के अंदर कितने लोड रहते हैं ठीक यहां से अलग-अलग बाट देता हूँ पहला हमारा रहे है ग्रेविटी लोड और दूसरा लेटरल लोड तो इसके अंदर कितने रहेंगे इसके अंदर भी अलग-अलग रहेंगे तो इसको लिख लेते हैं ग्रेविटी लोड ठीक और यह ठीक दो लोड हो गए अब इसके अंदर क्या क्या रहता है ग्रेविटी लोड में क्या क्या आता है और लिटरल लोड में क्या क्या आता है वह हम देखेंगे तो ग्रेविटी लोड के अंदर होता है डेड लोड और लाइड लोड दो लोड होते हैं dead और live dead लोड वो हम देखें, dead लोड किसको बोलते हैं dead लोड और दूसरा हमार होता live लोड dead लोड में क्या आएगा dead लोड में आएगा वेट आप बीम कॉलम ब्रिक वर्क उसके अलबा स्टेरकेस फ्लोरिंग ये सबी जो फिक्स रहेंगे मतलब ये चल नहीं सकते इदर उदर ये फिक्स हो गए ये सबी डेड लोड में आएंगे ठीक जैसे बीम, कॉलम, प्लास्टर, सीमेंट सरिया ये सबी डेड लोड में आगया हमारा ठीक, बीम के अंदर सीमेंट, सरिया प्लास्टर सभी हो गया, कॉलम के अंदर सीमेंट, सरिया plaster से भी हो गया ठीक brick work का हमारा first floor second floor third floor ये भी हमारी जो floor रहेगे अलग-अलग first, second, third ये भी dead load में आती है ठीक अब live load में हमारा क्या आएगा अब live load में देखते हैं floor live load floor ठीक फ्लोर पर जो material रहेगा वो live load में रहता है ठीक roof का load उसके बाद snow load ठीक, अब इसमें इसके अंदर जो table है, पंखा है, कुर्शी है जो भी सभी, जो हमारे सामान रहते हैं इदर सो उदर चलने वाले इसमें हम भी आ चुके ये सभी live load में गिने जाते हैं ठीक snow load यहाँ पर इसमें देखते हैं literal load में तो literal load में wind load ठीक इसमें हवा का load भी रहता है ठीक दूसरा अर्थक्यूक load यानि जमिन का जमिन का जो load रहेगा वो अब यहाँ से एक load हमारा और रहेगा जैसे बिल्डिंग मनी हुई है यह foundation इसके नीचे से भी load आता है ठीक यह के load अब इसमें इसमें क्या क्या रहेगा इसमें पानी का भी load रहेगा वाटर प्रेशर लोड ठीक अर्थ प्रेशर लोड ठीक उसके बाद में जैसे कोई चट्टा ने रहते हैं उनका भी load यह सभी load इसमें लिटरल लोड में आता है ठीक तो यह load हमारे बिल्डिंग पे लगता है ठीक्स आता है